Alpha Education.
अस्सलाम students, welcome on my YouTube channel Alpha Education. उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश होंगे। तो स्टूडेंट्स, आज हम englishliterature के पोइट्री के सेक्शन में एक पोएम डिस्कस करेंगे और ये एक sonnet है shakespeare का जिसका टाइटल है shall I compare thee to a summer's day. Shakespeare ने टोटल 154 sonnets लिखे और उसके sonnet नंबर 18 का जो टाइटल है वो ये है shall I compare thee to a summer's day. आज हम इस पोएम को डिस्कस करेंगे, इसकी summary और इसके मेन थीम्स को डिस्कस करेंगे और देखेंगे इसकी लाइन बाय लाइन summary. ये lecture डिलीवर हो रहा है थ्रू Alpha Education. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी इससे फ़ायदा हो। तो चलिए टाइम वेस्ट किए बगैर आज का lecture स्टार्ट करते हैं और आज हम डिस्कस करेंगे एक पोएम जो कि एक sonnet है और उसका टाइटल है shall I compare thee to a summer's day. तो हमेशा की तरह स्टार्ट करते हैं पोइट के एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन के साथ और आज हम जो पोइट को पढ़ने वाले हैं वो है william shakespeare, जो कि एक बहुत बड़ा नाम है englishliterature में। तो william shakespeare 26 अप्रैल 1564 को उनकी बर्थ हुई और 23 ऑफ अप्रैल 1616 को इनकी डेथ हुई। Shakespeare was an English poet, playwright and actor, widely regarded as the greatest writer in the English language and the world's preeminent dramatist. यानी william shakespeare जो थे वो एक बहुत बड़े English पोइट थे, प्ले राइट थे, एक्टर थे और साथ ही साथ एक बहुत ही माने जाने वाले ड्रामाटिस्ट भी हैं। प्री एमिनेंट ड्रामाटिस्ट में उनका नाम आता है। His extant works including some collaborations consist of around 138, uh, around 38 plays, sorry, uh, 154 sonnets, two long narrative and a few other verses of which the authorship of some is uncertain. यानी उनके अगर मेजर वर्क्स में देखा जाए तो 38 प्लेज इन्होंने लिखे, 154 sonnets लिखे, टू लॉन्ग नैरेटिव्स लिखे हैं और इसके साथ कुछ और भी उनके वर्सेस हैं जिनकी ऑथरशिप जो है वो अनसर्टन है, यानी उनके कंफर्म ऑथर का पता नहीं है कि वो कौन है। इसी तरह he then wrote mainly tragedies, उन्होंने ट्रेजिडीज़ ज़्यादा लिखी अंटिल 1608 तक, जिसमें से Hamlet, Othello, King Lear and Macbeth, इनको ये जो इनकी चार ट्रेजिडीज़ हैं इनको बहुत ज़्यादा फेमस हुई हैं और ये बहुत ही ज़्यादा फाइनेस्ट वर्क समझी जाती हैं englishliterature में। तो स्टार्ट करते हैं आज के अपने sonnet के टेक्स्ट से और आज हम जो sonnet पढ़ने वाले हैं उसका टाइटल ही लिखा हुआ है कि shall I compare thee to a summer's day और ये sonnet नंबर 18 है। sonnet के टेक्स्ट की तरफ चलते हैं और यहाँ पे हम देखेंगे इसकी लाइन बाय लाइन summary. मैं एक एक लाइन के साथ उसको डिस्कस करूँगा कि पोइट इसमें क्या कहना चाह रहे हैं। Shall I compare thee to a summer's day, thou art more lovely and more temperate.
Rough winds do shake the darling buds of May, and summer's lease hath all too short a date. Poet start कर रहा है एक क्वेश्चन के साथ। यहाँ पे william shakespeare एक क्वेश्चन के साथ अपने पोएम को स्टार्ट करे कि shall I compare thee to a summer's day. Basically ये पोएम, ये sonnet जो shakespeare ने लिखी है, इसके बारे में बताया जाता है कि ये इन्होंने अपने एक बिलवड के लिए लिखी और इसी पोएम में वो अपने बिलवड से मुखातिब होकर कह रहे हैं कि क्या मैं आपको समर्स डे के साथ कंपेयर कर सकता हूँ या नहीं। यानी पोइट यहाँ पे एक कन्फ्यूजन में है कि क्या मैं अपने बिलवड को, क्या मैं अपनी बिलवड की ब्यूटी को समर्स डे के साथ कंपेयर कर सकता हूँ या फिर मैं उसको, मुझे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। पहली लाइन में शा-, शायर ने यही बात कही एंड दूसरी लाइन में पोइट कह रहे thou art more lovely and more temperate. लेकिन यहाँ पे वो एक आइडिया देता है कि नहीं, मेरे बिलवड का जो, अम, आ, मतलब उसकी, उसकी जो ब्यूटी है और, आ, वो जो उसका, आ, हुस्न है वो ज़्यादा है, कहीं ज़्यादा है समर डे से। तो यहाँ पे सेकंड लाइन में, आ, पोइट जो है वो अपने फर्स्ट लाइन के अगेंस्ट यानी उसके रिप्लाई में एक चीज़ देता है। यानी पहले तो वो ये पूछना है कि shall I compare thee to a summer's day, कि क्या मुझे आपको एक समर्स डे के साथ कंपेयर करना चाहिए। लेकिन बाद में वो एक चीज़ कहता है कि नहीं, thou art more lovely and more temperate, यानी आप और भी ज़्यादा इससे ब्यूटीफुल हैं, समर डे से और भी ज़्यादा लवली हैं। Rough winds do shake the, uh, the darling buds of May and summer's lease hath all too short a date. अब यहाँ पे समर्स डे या फिर समर्स डे की जो, अ, रफ विंड्स होती हैं उसके बारे में बताया जा रहा है कि वो जो रफ विंड्स हैं वो डार्लिंग बड्स ऑफ मे को शेक करती हैं। यानी जो वायलेंट समर है वो जो है वो एक तरह से ख़तरा है किस चीज़ के लिए, जो कि ब्यूटीफुल, अ, जो फूलों की कलियाँ होती हैं, अ, मई की, तो उसके लिए जो समर्स के, अ, रफ विंड्स हैं, जो उसकी तेज़ हवाएं चलती हैं समर की, वो इन डार्लिंग बड्स ऑफ मे के लिए ख़तरा है। And summer's lethe hath all too short a date. और इसी तरह कि जो, अ, अगर हम देखें, अ, समर में अगर खुशी के लिए और एक नई जीवन आने के लिए जो उम्मीद होती है वो भी ज़्यादा देर तक नहीं रहती। यानी जो भी खूबसूरती होती है समर में, अ, वो, अ, लाइक ख़त्म हो जाती है, ज़्यादा देर तक हमेशा के लिए नहीं रहती। Sometime too hot the eye of heaven shines and often is his gold complexion dimmed and every fair from fair sometimes declines by chance or nature's changing course untrimmed. यहाँ पे कह रहे हैं कि sometimes too hot the eye of heaven shines. Heaven, अ, यहाँ पे, अ, इन्होंने, अ, कंपेयर किया है सन के साथ। Heaven, uh, eye of heaven, sun को इन्होंने, अ, यूज़ किया है ये वर्ड, ये फ्रेज जो है। समटाइम्स टू हॉट, कि कभी कभार बहुत ज़्यादा हॉट होता है। द आई ऑफ हेवन कि जो, अ, सूरज है वो कभी कभार बहुत ज़्यादा हॉट हो जाता है और बहुत ज़्यादा शाइन करता है। And often is his gold complexion dimmed, और कभी कभार उसकी किरणें बहुत ही ज़्यादा धीमी पड़ जाती हैं।
यानी यहाँ पे पोइट क्या कहना चाह रहा है कि समर की जो ब्यूटी है वो कम और ज़्यादा होती रहती है, मतलब उसको कभी डिक्लाइन आता है, कभी राइज़ आता है और कभी फॉल। लेकिन जो आप हो, जो अपने महबूब को कह रहे हैं कि आपकी ब्यूटी ऐसी नहीं है, आपकी ब्यूटी हमेशा के लिए रहने वाली है, आपकी ब्यूटी में कभी भी डिक्लाइन नहीं आता। अब ये समर डे की जो ब्यूटी है ये एक तरह से डिक्लाइन हो जाती है वक्त के साथ। ये जो हेवन, आई ऑफ हेवन जो शाइन करता है कभी कभार, वो ज़्यादातर डिम भी रह जाता है, यानी कभी कभार वो शाइन करता है और कभी वो डिम हो जाता है। And every fair from fair sometimes declines but the chance or nature's changing course are trim. यानी every fair from fair sometimes declines, कि हर एक वो खूबसूरत चीज़, हर एक वो ब्यूटीफुल चीज़ वक्त के साथ साथ अपनी ब्यूटी खो देती है। यानी पहले वो जिस हालत में होती है वो वक्त के साथ साथ अपनी वो ब्यूटीफुल जो शेप होती है, जो उसकी अपीयरेंस होती है, वो वक्त के साथ खो देती है। And every fair from fair, यानी हर एक खूबसूरत चीज़ फ्रॉम फेयर खूबसूरत चीज़ से बदल जाती है, सम टाइम डिक्लाइंस, यानी वो अपनी ब्यूटीफुल स्टेट से डिक्लाइन हो जाती है। बाई चांस, या तो किसी चांस के थ्रू या फिर नेचुरली, यानी वो ऐसे होता है कि या तो नेचुरली ऐसा हो जाता है या फिर किसी चांस के थ्रू हर एक खूबसूरत चीज़ अपनी ब्यूटी खो देती है। But thy eternal summers shall not fade nor lose possession of that fair thou owest. अब यहाँ पे बात बता रहे पोइट, यहाँ पे तो उन्होंने समर्स का बताया, समर डे का, कि उसके उसमें क्या होता है, उसकी ब्यूटी कैसे होती है और वो कैसे ख़त्म होती जाती है वक्त के साथ। लेकिन यहाँ पे इस इन लाइंस में ये जो अभी नया लाइन स्टार्ट हुई है, by thy eternal summers, but thy eternal summer shall not fade nor lose possession of that fair thou owest. यहाँ पे पोइट बता रहे हैं, लेकिन कह रहे हैं अपने बिलवड को कि जो तुम्हारी ब्यूटी है, जो तुम्हारा इटर्नल समर है, वो कभी भी फेड नहीं होगा। Nor lose possession of that fair thou owest, और वो ब्यूटी, वो हुस्न जो तुम्हारे पास है वो कभी भी फेड नहीं होगा, यानी तुम्हारी तुम कभी भी उसकी पोजेशन लूज़ नहीं करोगे। इन दो लाइंस में पोइट अपने बिलवड की तारीफ़ कर रहे हैं और उसकी ब्यूटी की तारीफ़ कर रहे हैं कि तुम्हारी जो ब्यूटी है, जो तुम्हारा इटर्नल समर है, वो कभी भी फेड नहीं होगा इस समर के साथ जो कि वक्त के साथ डिक्लाइन हो जाता है। Nor lose possession of that fair thou owest, और वो हुस्न, वो ब्यूटी जो तुम्हारे पास है, तुम कभी भी उसकी पोजेशन को लूज़ नहीं करोगे। Nor shall death break thou wanderest in his shade when in eternal times to when in eternal lines to time thou growest. यहाँ पे पोइट बता रहे हैं कि nor shall death break thou wanderest in his shade, यानी वक्त हर एक इंसान को, हर एक चीज़ को, हर एक ब्यूटीफुल चीज़ को अपने शिकंजे में तो ले लेती है, लेकिन तुम्हारी जो ब्यूटी है, तुम्हारा जो हुस्न है, जो तुम्हारा आलापन है, डेथ भी उसको कुछ नहीं कर सकती। क्यों? When in eternal lines to time thou growest, यानी ये जो इटर्नल लाइंस हैं ये हमेशा तुम्हें ज़िंदगी देती रहेंगी। यानी मैं जो जिन इटर्नल लाइंस में जो अपने टेक्स्ट में तुम्हें लिखने जा रहा हूँ, ये इटर्नल लाइंस हमेशा तुम्हारी ब्यूटी को ज़िंदा रखेगी, ना मौत तुम्हें छू पाएगी, ना मौत तुम्हारी खूबसूरती को कभी छू सकेगी। उसको ब्रेक मतलब कि उसको वीक करना या फिर एक तरह से उसको डिके के लिए बूस्ट अप करना, कि डेथ भी तुम्हें टॉर्चर नहीं कर सकती तुम्हारी ब्यूटी को, क्योंकि डेथ हर एक चीज़ को तो लिमिटेड कर देती है, आ, मतलब हर एक चीज़ पे लिमिट लगा देती है, लेकिन तुम्हारी ब्यूटी को वो अपनी शेड में नहीं लेके आ सकती, ना ही उसको ब्रेक कर सकती है। When in eternal lines to time thou growest, और यही इटर्नल लाइंस जो है जिसमें मैं तुम्हारी ब्यूटी को एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तुम्हारे इस हुस्न को एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ये लाइंस तुम्हें हमेशा के लिए इटर्नल ब्यूटी दे देगी जो कि हमेशा बाकी रहेगी। So long as man can breathe or eyes can see, so long lives this and this gives lives to thee. अब यहाँ पे आखिरी कपलेट में जो पोइट है वो अपने पूरे आइडिया को सम अप कर रहा है, यानी फर्स्ट ट्वेल्व लाइंस में जो shakespeare है वो आइडिया डेवलप कर रहे हैं और यहाँ पे आखिरी टू लाइंस में वो कंक्लूजन दे रहे हैं। और कंक्लूजन क्या है? So long as man can breathe, यानी जब तक इंसान सांस ले सकता है, और आइज़ कैन सी, और जब तक इंसान देख सकता है, यानी जब तक इंसान देख सकता है और सांस ले सकता है, सो लॉन्ग लिव्स दिस, और तब तक ये मेरा जो टेक्स्ट है जो मैं लिखने जा रहा हूँ, ये जो मैंने तुम्हारी तारीफ़ में लिखा है, ये तब तक ज़िंदा रहेगा। And this gives life to thee, और जब तक मेरा ये लिखा हुआ टेक्स्ट ज़िंदा रहेगा तो ये जितना ज़्यादा देर ज़िंदा रहेगा इसी के साथ साथ ये तुम्हें लाइफ देता रहेगा। क्यों? क्योंकि इस टेक्स्ट में पोइट ने अपने बिलवड की तारीफ़ की है और जो भी इस टेक्स्ट को पढ़ेगा उसको ये इल्म होगा कि उसका shakespeare का या फिर पोइट का बिलवड जो है वो कितना हसीन था, तो उनके माइंड में एक इमेज बनेगी और इस तरह ये बिलवड जो है वो उनके माइंड में आएगा और वो समझेंगे कि ये एक ज़िंदा करेक्टर है। तो आखिरी टू लाइंस में पोइट आइडिया को सम अप कर रहे हैं कि जब तक इंसान बाकी रहेगा, जब तक लोग ज़िंदा रहेंगे, जब तक लोग पढ़ेंगे लिखेंगे और जब तक पढ़ना बाकी है तब तक आपकी ब्यूटी बाकी रहेगी और आपकी ब्यूटी को कुछ नहीं होगा। क्योंकि ये जो लाइंस मैं लिख रहा हूँ, ये जो टेक्स्ट मैंने लिखा है, ये तब तक पढ़ा जाएगा और जब तक मतलब लोग बाकी हैं, और ये तुम्हारी ब्यूटी को एक इटर्नल फॉर्म में चेंज कर देगी। अब यहाँ पे आते हैं समरी की तरफ। The poet William Shakespeare think that his love is incomparable. Poet start ही इसी बात से करता है कि uh, वो क्वेश्चन ये राइज करता है कि क्या मैं आपके लव को कंपेयर कर सकता हूँ या नहीं, लेकिन दूसरी लाइन में वो ये कह देता है कि नहीं, uh, जो shakespeare का लव है वो इनकम्पेरेबल है, उसको किसी चीज़ के साथ कंपेयर नहीं किया जा सकता। In the summer the stormy winds weaken the charming rosebuds and the prospect of renewed health or happiness last for every for a very short time. कि समर में जो स्टॉर्मी विंड्स होती हैं वो चार्मिंग रोज़ बर्ड्स को वीकन कर देती है और एक नई हेल्थ के लिए या फिर हैप्पीनेस के लिए जो एक उम्मीद होती है प्रॉस्पेक्ट जो होती है एक नई हेल्थ के लिए और उम्मीद के लिए, वो ज़्यादा देर तक नहीं रहती, वो उम्मीद भी थोड़ी देर के लिए रहती है, वो खुशी भी थोड़ी देर के लिए रहती है। The sun is occasionally very hot and its golden rays will never dim. और सन जो है वो ओकेजनली हॉट होता है ज़्यादा और उसकी रेज जो होती है ऐसे मालूम होती है कि वो कभी डिम नहीं होगी, लेकिन वक्त के साथ उसकी रेज भी डिम हो जाती है। The beauty of every beautiful thing decreases and is spoiled accidentally or naturally. और हर एक चीज़ की ब्यूटी जो है वो डिक्रीज़ होती है टाइम के साथ और वो स्पॉइल्ड हो जाती है एक्सीडेंटली, या तो किसी एक्सीडेंट के थ्रू या फिर naturally. But the eternal summer of or the charm of the poet's love will never enjoy its victory over his friend because the poet's words will remain eternal all through the time. लेकिन जो पोइट की बिलवेड की जो ब्यूटी है या फिर जो चार्म है पोइट्स लव का, वो कभी भी ख़त्म नहीं होगा, क्योंकि जो वर्सेस वो लिख रहा है, जो वर्सेस उन्होंने लिखी है वो इटर्नल है, वो हमेशा के लिए रहेंगी थ्रू ऑल द टाइम। और जब तक उसके ये टेक्स्ट ज़िंदा रहेगा तब तब उसका बिलवेड भी ज़िंदा रहेगा और उसकी ब्यूटी भी ऐसे ही बाकी रहेगी। His friend may die physically but her beauty will remain in the poem. कि उसका फ्रेंड जिसके लिए shakespeare ने ये sonnet लिखी है कि वो बेशक फिज़िकली मर जाए, लेकिन उसकी जो ब्यूटी है वो इस पोएम में ज़िंदा रहेगी। As long as man as human race remains alive and as long as man can read, this sonnet will live as it's eternal and thus poet's friend will be immortal. कि जब तक ह्यूमन रेस बाकी है, जब तक वो रीड कर सकती है, ये sonnet इसी तरह इटर्नल रहेगा हमेशा के लिए और पोइट्स का जो फ्रेंड है वो इमॉर्टल बन जाएगा। थीम्स पे आते हैं। सबसे पहला थीम है हमारे पास एडमिरेशन एंड लव। इस पूरे पोएम ने इस पूरे पोएम में shakespeare ने अपने बिलविड की ब्यूटी को एडमायर किया है, उसके लव को एडमायर किया है कि उस किस तरह उस जो पोइट्स का फ्रेंड है वो कितना प्यारा है, कितना लवली है, उसकी द मतलब हुस्न की तारीफ़ की, उसकी ब्यूटी की तारीफ़ की और उसकी लव की। The whole poem is about admiration and affection for the poetic personae objects of admiration. उसके बाद नेचर्स क्रूएल्टी, जब वो बताता है कि जो समर्स के स्टॉर्मी विंड्स है किस तरह वो डार्लिंग बर्ड्स ऑफ मे को डिस्ट्रॉय करती हैं और हर एक ब्यूटीफुल चीज़ की जो ब्यूटी होती है वो किस तरह वक्त के साथ डिक्लाइन होती है या तो वो नेचुरली हो जाती है। तो जब वो बात करता है कि naturally by nature by chance और नेचर्स कोर्स, तो यहाँ पे हमें ये पता चलता है कि इस पोएम में नेचुरल की जो क्रुएल्टी है वो भी एक मेजर थीम है कि किस तरह नेचर एक चीज़ की ब्यूटी को वक्त के साथ साथ ख़त्म कर देती है। डेथ ब्रिंग लिमिटेशन। अब जैसे कि हम देखें कि डेथ जो है वो हर एक चीज़ पे स्टॉप लगा देती है। The shade of death stop life and makes it unable to blossom and achieve things.
डेथ जो है वो लाइफ की हर एक चीज़ पे स्टॉप लगा देती है और उसको ज़्यादा खिलने नहीं देती। लेकिन इस पोइम में shakespeare ने ये अपने बिलेवड को मुखातिब करके ये कहा है कि डेथ हर एक चीज़ पे स्टॉप तो लगा सकती है, लेकिन तुम्हारी ब्यूटी पे नहीं, क्योंकि तुम्हारी ब्यूटी को मैंने अपनी इन वर्सेस में बयान किया है और ये वर्सेस हमेशा के लिए रहेंगी। उसके बाद the eternal nature of written text, यही वाली बात कि every written text makes the idea inside it to live forever and the book is and the book as the book is stored, कि हर एक रिटन वर्क एक आइडिया को अपने आप में इमोर्टल बना देता है, हमेशा के लिए बाकी रख देता है जब तक वो बुक्स स्टोर्ड होती हैं। Maintain and recopied for generation yet unborn to access it, और इसीलिए और इसी तरह ये उस आइडिया को, उस कंसेप्ट को आ, हमेशा के लिए बाकी रख देती है उन जनरेशन्स के लिए जिन्होंने पैदा होना है और बाद में जिन लोगों ने आना है, यानी फॉरएवर उस आइडिया को वो एक तरह से स्टोर कर देता है और आ, बाकी रखता है। ये थी इस पोएम की मेजर थीम्स। अगर आज की ये sonnet समझ आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह वीडियो को लाइक कर दें और मुझे सपोर्ट करें ताकि मैं आगे भी मज़ीद lectures अपलोड करूँ। नेक्स्ट lecture में इंशाल्लाह एक नए कंसेप्ट के साथ हाजिर होंगे। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।